नमस्कार, मैं ravish kumar। मैं मौजूद हूँ MIT Boston में, massachusetts इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, और यहाँ के brain research सेंटर में मैं आपको ले जाना चाहता हूँ। दिमाग से जुड़ी बीमारियों का इलाज कैसे हो सकता है, उनमें संभावनाएं क्या हैं और क्यों हमें कोई चीज़ दिमागी रूप से बीमार बना देती है, इन सभी पहलुओं पर हम विस्तार से बात कर रहे हैं यहाँ के एक प्रोफेसर मृगांक सुर से। तो फाइनली इसके भीतर 80 अरब सेल्स हैं।
<laughs> क्या है 80 अरब न्यूरॉन्स हैं। जैसे मेरी पूरी ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में है, मैं न्यूरोसाइंस कैसे कर रहा हूँ?
अच्छा,
MIT में हर छात्र को बायोलॉजी पढ़ना पड़ता है, फिजिक्स पढ़ना पड़ता है, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और कंप्यूटर साइंस।
हाँ,
बहुत अलग अलग देश के, हमारे लैब में इस टाइम पे 9 देशों से है।
ओ
विजन आंख से शुरू होती है मगर brain में क्रिएट होती है। MIT का एंडाउमेंट जिसे कहते हैं करीब 20 या 25 बिलियन डॉलर जैसे हार्वर्ड का 40 या 50 बिलियन है।
बिलियन डॉलर है, तो इसमें तो एक राज्य का।
और ये एक बहुत बड़ी गलती धारणा है, ये बहुत गलत है कि गवर्नमेंट नहीं सपोर्ट करेगी research और research अपने आप हो जाएगा, क्योंकि इंडस्ट्री हमेशा चाहती है कि हमें क्या मिल रहा है।
हाँ,
सेल्फ की ये मशीन है करीब $1 मिलियन।
ये मशीन कितने की होगी सर? जैसे कई तरह के सिंड्रोम होते हैं, पर एक ऑटिज्म की बात कर लेते हैं, उस दिशा में क्या आप लोगों के पास कोई कुछ ऐसी प्रगति दिखती है?
हाँ, उसके लिए होप है, one day we will solve them.
उसके लिए होप है? हाँ, और काफ़ी अच्छी बातचीत है, इसे आप YouTube channel Ravish Kumar official पर ज़रूर देखिए। अनुभव है उसकी छाप है यहाँ पे, थोड़ी सी है।
थोड़ी सी छाप है, काफ़ी छाप है, क्योंकि ये बीच में आंगन है और यहाँ पे <laughs> छज्जे हैं और उनकी ये एक उनकी सिग्नेचर है।
ये आंगन जिस तरह से उन्होंने बनाया है, सोचिए।
उनके 3-4 बिल्डिंग में उन्होंने ऐसे एक स्क्वायर एक खिड़की, एग्जैक्टली सिंबॉलिक खिड़की बना दी उन्होंने, और वो ऐसे ऐसे स्टेयर्स।
हाँ, बड़ी सी खिड़की जैसा कुछ। हाँ हाँ, बहुत ही सुंदर है। हाँ, पर ये एक बहुत सुखद है कि यहाँ पढ़ते भी थे, पढ़े भी थे यहाँ और पढ़ाया भी उन्होंने यहाँ, चार्ल्स कोरिया ने।
हाँ हाँ, पढ़ाए, मगर उनकी कंपनी बहुत बड़ी कंपनी, आर्किटेक्चर कंपनी थी बॉम्बे में, तो उसी के साथ कॉन्ट्रैक्ट हुआ, मगर उन्होंने यहाँ के भी लोगों के साथ
हाँ, अच्छा,
करके बनवाए। और यहाँ पे ठंड बहुत होती है तो जाड़े में तो यहाँ पूरा बर्फ़ हो जाता है, मगर इसीलिए ये शीशा एग्जैक्टली ये, क्योंकि खुली बिल्डिंग तो बना नहीं सकते बॉस्टन में, तो उन्होंने ये सब इसकी आर्किटेक्चरल डिज़ाइन उन्होंने MIT के लोगों के साथ मिल के किया, क्योंकि ये ग्लास है मगर टेंशन होना चाहिए, मगर ये भी खुला होना चाहिए, तो किस तरीके से किया जाए।
हाँ, तो इसलिए ये शीशा। हम्म हम्म,
और ये जो पाइप देख रहे हैं आप, ये है क्योंकि ये पूरी बिल्डिंग न्यूरोसाइंस की है।
हाँ,
न्यूरोसाइंस, हाँ, मैं डिपार्टमेंट का चेयरमैन हुआ करता था जब ये बिल्डिंग बनाई गई।
अच्छा, हाँ हाँ
तो हम लोगों ने ये तय किया कि ये 7वें मंजिल पे, हम छठे मंजिल पे हैं, 7वें मंजिल पे
हाँ,
अब एनिमल्स रहते हैं क्योंकि हमारी research brain पे है और brain तो ह्यूमंस की brain पे तो होते ही है, मगर यदि आप और भी देखना चाहें brain का स्ट्रक्चर, brain के न्यूरॉन्स कैसे काम करते हैं और brain में क्या कनेक्शंस हैं न्यूरॉन्स के साथ, ये सब फंडामेंटल मैकेनिज्म्स हैं brain साइंस के।
हाँ। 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 हम्म। हम्म। हम्म।
तो उसके लिए हमें जानवरों की ब्रेन्स की ज़रूरत है और most important animal is mouse, क्योंकि माउस मॉडल सिस्टम्स हमें चाहिए और माउस मॉडल सिस्टम्स बहुत ही इम्पोर्टेंट बन गई हैं न्यूरोसाइंस के लिए, और मंकीज़ भी।
हम्म।
तो ये सब के लिए हमें NIH से, MIT से परमिशन लेना पड़ता है, जस्टिफिकेशन करना पड़ता है, पेन, सफरिंग इत्यादि।
हम्म।
मगर सातवां मंजिल पूरे एनिमल्स का है,
अच्छा, तो यहाँ पे पाले गए हैं,
तो उसमें विंडोज बहुत कम। हाँ, और ये एनिमल्स हम लाते हैं बाहर से, हम बनाते हैं क्योंकि वो, हाँ, तो ये ऐसा है कि जैसे हम जीन्स जानते हैं आप, जीन, हाँ, तो हमारे
बनाते हैं क्या मतलब? हाँ हाँ। नहीं, सवाल मेरे जानने का नहीं है, जो देख रहा है उसे उसे भी पता होना चाहिए, तो आप उसके लिए ज़रूर बताएं कि हाँ, तो आप जीन्स ही बताएं।
हाँ हाँ, <laughs> मुझे हिंदी में ठीक से बता पाएंगे कि नहीं?
हम वैसे हिंदी में जो नाम है अनुवांशिकीय, तो वो भी बहुत मुश्किल है, हर किसी के समझने की बात नहीं है, लेकिन आजकल लोग जीन समझता है मतलब।
हाँ हाँ हाँ, अच्छा, हाँ, तो humans, mice, monkeys all have about 20,000 genes, और हमारे जीनोम में ये जीन्स की कोड रहती है।
हाँ। hmm. हाँ। हम्म। हम्म।
और जीन्स के कोड के इन बितान
हम्म।
रेगुलेटर रीजन्स रहते हैं, जैसे कि जीन्स बनाती हैं प्रोटीन्स से, जैसे कि हर सेल में हमारे बदन में, brain में 80 बिलियन सेल्स हैं और पूरे बदन में ट्रिलियंस ऑफ सेल्स हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये सब सेल्स बनती हैं एक फर्टिलाइज्ड एग से डिवाइड करके डिवाइड करके डिवाइड करके डिवाइड करके फिर बच्चे पैदा होते हैं, ह्यूमन या माउस, और फिर वो बड़े होते हैं। तो उनमें ये 20,000 जीन्स से ये बनता है और एक जीन्स को हम बदल दे सकते हैं।
बदल सकते हैं।
बदल सकते हैं,
ये अपने आप भी बदल जाता है या बाहर से आप हस्तक्षेप करके बदल देते हैं?
अपने आप भी बदलता है। एग्जैक्टली, दोनों चीज़ें होती हैं। अपने आप तो बदलता है during now normal conception and development, क्योंकि एक सेल से दो सेल, दो से चार, चार से आठ, नो, जब डिवाइड करते हैं सेल्स तो genes have to be copied, तो उस कॉपिंग में जीन्स कभी कभी बदल जाते हैं और इस तरीके से डिसऑर्डर्स होते हैं, brain डिसऑर्डर्स।
दोनों चीज़ें होती हैं। 5-6 पीढ़ियों के बाद बदल जाता होगा। हाँ। हम्म
ये कॉपिंग में कभी कभी जीन्स बदल जाते हैं और माँ से और बाप से एक एक कॉपी मिलती है जीन्स की, तो उनमें कभी कभी नेचर के हस्तक्षेप कर देते हैं तो जीन्स में म्यूटेशन हो जाता है।
हम्म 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 हम्म।
और
नेचर कैसे करता है? क्या किसी पौष्टिक चीज़ों की कमी कर देता है? जैसे आपने कहा कि प्रोटीन से बनता है, तो क्या कभी ऐसा हुआ कि पीछे की जनरेशन ने प्रोटीन का सेवन कम किया तो हो सकता है कि आने वाली पीढ़ी में जीन बदल जाए?
और जैसे हमारे न्यूरॉन्स हैं ब्रेन्स के, उनके फंक्शनिंग के लिए करीब 10,000 जीन्स चाहिए, 10,000 जीन्स चाहिए, क्योंकि न्यूरॉन्स में बहुत से प्रोटीन्स है, बहुत कॉम्प्लिकेटेड मशीनरी है एक सेल, और ये सेल कनेक्ट करता है दूसरे सेल्स के साथ, उसे न्यूरॉन्स कहते हैं।
हम्म हम्म हम्म। 10,000। हम्म हम्म
और इस तरीके से इंफॉर्मेशन आता है हमारे brain में, प्रोसेस होता है और उसे हम कॉग्निशन कहते
हम्म हम्म।
हैं। This is how the brain creates the mind.
जो 10,000 जीन को रेगुलेट कर रहा है, उससे इंफॉर्मेशन ले रहा है, उसको इंफॉर्मेशन दे रहा है, ये कहलाता है कॉग्निशन।
तो उस ये कहलाता है कॉग्निशन। हाँ, और 10,000 जीन्स बनाता है न्यूरॉन, और न्यूरॉन्स कनेक्ट करते हैं हजारों न्यूरॉन के साथ।
हम्म हम्म। प्रोफेसर मृगांक, आप जिस तरह से बता रहे हैं, विज्ञान के विषयों में बहुत कम लोग, हालांकि आप यहाँ दुनिया भर के छात्रों से आपका वास्ता पड़ता होगा, तो आपकी भाषा की ट्रेनिंग जाहिर सी बात है कि अंग्रेज़ी की ही होनी चाहिए, लेकिन आपके बताने में जो आनंद मैं महसूस कर रहा था वो बहुत मज़ा आया। और इसीलिए मुझे लगता है कि मेरे जो हिंदी के दर्शक हैं उनके लिए बहुत बड़ी बात है कि MIT जो दुनिया की बड़ी टेक्नोलॉजी की university है, सेंटर है, वहाँ पे प्रोफेसर मृगांक जो हैं वो brain डेवलपमेंट सेंटर में काम करते हैं। अभी हम इनके सेंटर में प्रवेश भी नहीं कर पाए हैं, मगर बाहर इन्होंने बताना शुरू किया तो दो चीज़ें बताई इन्होंने कि हम जिस इमारत में खड़े हैं उस इमारत को बनाने वाले चार्ल्स कोरिया, जिनकी कल्पना साकार हुई है इस इमारत के रूप में, इनका संबंध भारत से रहा है और ये तब कॉन्ट्रैक्ट मिला था चार्ल्स कोरिया को, उनकी कंपनी बॉम्बे में काम करती थी, तो MIT वालों को पता था कि बॉम्बे में कोई चार्ल्स कोरिया है, उनसे एक बिल्डिंग बनानी है। तो ये जो खुलापन उन्होंने दिया है उसका एक फ़ायदा तो अभी आपने देखा कि इस जगह में कई साल कई दशक के बाद भी जो एक खुलापन बना हुआ है, ये उसी का नतीजा, एक नतीजा ये है कि कोई प्रोफेसर आपसे अचानक मिलते हैं पहली बार, बस हम लोग अभी अभी तुरंत मिले हैं इस कैमरे के सामने, और वो अपने काम के बारे में इतना डूब कर बताना शुरू करते हैं। तो आपके लिए संदेश ये है कि आप जो भी काम कर रहे हैं उससे प्यार कीजिए, उसके बारे में जब आप बताएं, उसके बारे में जब आप सोचें तो ठीक उसी तरह से रस लें जैसे प्रोफेसर मृगांक ले रहे हैं। अब हम आपके सेंटर में चलना चाहेंगे। पर जी हाँ हाँ
तो मैंने आपको ये बताना शुरू किया कि हम माइस, चूहे के साथ काम करते हैं, क्योंकि माउस की जेनेटिक्स हम बदल सकते हैं आसानी से।
हाँ, चूहे, हाँ हाँ, ओ,
तो माउस को हम एक जीन म्यूटेशन या दूसरा जीन म्यूटेट कर सकते हैं, क्योंकि
और उसी से सीखते हैं आप कि आदमी में बदल सकते हैं कि नहीं।
एग्जैक्टली, क्योंकि हमें मालूम है कि आदमियों में जब दिमाग की होती है, जैसे न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर कहते हैं, हम ये जानकारी कर रहे हैं कि उसमें एक जीन या दूसरी जीन या 10 जीन कभी-कभी म्यूटेंट हो जाती हैं।
हम्म हम्म
तो वो हम कैसे समझेंगे?
हम्म
आदमी के साथ बात कर सकते हैं, उनकी brain इमेजिंग कर सकते हैं, मगर उसके ज़्यादा तो नहीं देख सकते।
हम्म
मगर हम यदि माउस बना सकें जिसमें वही जीन म्यूटेंट है, वो हम यहाँ पे बनाते हैं और रखते हैं, और फिर हम उसकी स्टडी कर सकते हैं।
हम्म करते हैं। तो प्रोफेसर मुझे एक
हम brain के अंदर देख सकते हैं कैसे कनेक्शन बदल गए, क्या करता है।
दिमाग हमारा कैसे काम करता है, उसमें 80 अरब सेल्स हैं, कोशिकाएं हैं, हाँ
माउस में 50 मिलियन है, 1000, मगर जीन्स वही हैं और बेसिक प्रिंसिपल्स वही हैं।
50 मिलियन है। पर आप बताइए कि मैं आपसे एक मज़ेदार सवाल पूछना चाहता हूँ कि इतने साल से आप brain का अध्ययन कर रहे हैं, क्या आपने 80 बिलियन सेल्स देखे हैं? उनका किसी भी तरीके से आप उन जगहों तक पहुँचे हैं या कुछ ही सेल्स के विद्वान बनकर रह पाए?
<laughs>
मुझे मालूम नहीं है कि मेरा ये सवाल वैज्ञानिक तरीके से सही है या नहीं, लेकिन कोई देख नहीं सकता।
नहीं, 80 अरब सेल कोई देख नहीं सकता।
अच्छा, हाँ,
हम करीब 100-150 साल से
हम्म
इंडिया में, यूरोप में brain की स्टडी होती आ रही है और brain की स्टडी अलग अलग तरीके से होती है।
हम्म
पहली तो बस आप आदमी से बात कर सकते हैं, उनसे कह सकते हैं आप क्या देख रहे हैं, क्या नहीं देख रहे हैं, आपके दिमाग में क्या हो रहा है, ये तो वो एक तरीका है स्टडी करने का।
हम्म हम्म
मगर फिर पोस्टमार्टम brain को आप स्लाइस कर सकते हैं, आप उसकी स्टेनिंग कर सकते हैं, आप देख सकते हैं माइक्रोस्कोप में सही brain, different brain regions look different, what do the cells look like.
हम्म अच्छा। hmm hmm
Then you can study even further. You can go deep into the brain, particularly animal brains, and ask how do the brain cells work.
hmm Hmm
And to do that, we need to use electrical properties. जैसे मेरी पूरी ट्रेनिंग इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में है, मैं न्यूरोसाइंस कैसे कर रहा हूँ?
अच्छा। हम्म
क्योंकि brain का पूरा फंक्शन इलेक्ट्रिसिटी के साथ है।
अच्छा।
brain, जैसे आप हमें देख रहे हैं, आपके विजुअल कॉर्टेक्स में इलेक्ट्रिक फायरिंग हो रही है आपके मिलियंस ऑफ सेल्स की, और आपके ऑडिटरी कॉर्टेक्स में millions of cells are firing.
हम्म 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 हम्म
From this firing your brain is creating cognition कि मैं आपके सामने खड़ा हूँ, आपके साथ बात कर रहा हूँ।
हम्म आप
तो इसके लिए इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस मेजर करनी पड़ती हैं, जिसमें इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की बहुत ज़रूरत है।
जी बहुत ज़रूरत है, पर हमें ये नहीं पता था कि इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की यहाँ ज़रूरत है।
तो उससे हाँ, क्योंकि पूरी हमारी भाषा न्यूरोसाइंस की इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग की है।
और क्योंकि जिस तरह से जो इंजीनियरिंग पढ़ने जाते हैं और वो कंप्यूटर साइंस में जाते हैं और इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को वो ये सोचते हैं कि बिजली विभाग की नौकरी है, वो हम नहीं करना चाहते हैं। मुझे लगता है कि उन सभी इंजीनियरिंग के छात्रों को आप या आपके जैसे अच्छे प्रोफेसर नहीं मिले हैं। <laughs> अगर मिले होते तो वो कहते कि नहीं, हम कंप्यूटर साइंस की जगह इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में जाना चाहते हैं, क्योंकि हम फिर दिमाग के भीतर जो बिजली की रोशनी कौंध रही है, हम उसका जादू, उसका विज्ञान समझ पाते।
हाँ,
तो जी वो हाँ
नहीं, वो तो 50 साल पहले हमने डिसाइड किया कि हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग तो हमने पढ़ाई की, मगर हम बायोलॉजी करेंगे, हम brain की स्टडी करेंगे, क्योंकि यहाँ भी इलेक्ट्रिकल इम्पल्सेस होती हैं, इंफॉर्मेशन की कोडिंग होती है, डीकोडिंग होती है, कम्युनिकेशन होती है, ये सब इंजीनियरिंग के कॉन्सेप्ट्स हैं।
हाँ हम्म हम्म तो आपने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के साथ साथ बायोलॉजी के बारे में सोचा, तो ये आपके किसी टीचर ने बताया या आपकी जिज्ञासा यहाँ ले आई?
नहीं, ये मैं अपनी जिज्ञासा ले आई, क्योंकि जब मैं IIT Kanpur में मैं पढ़ा तब बायोलॉजी ज़ीरो था, कोई
आपकी जिज्ञासा लेके आई। मैं इस हाँ, जीरो था।
हाँ।
ये हमारे देश की एक बहुत बड़ी समस्या है कि बायोलॉजी और इंजीनियरिंग और फिजिक्स और मैथ बिल्कुल अलग अलग फील्ड्स हैं। अब थोड़ी थोड़ी पास आ रही हैं, मगर जैसे
ये आपके MIT में ये सब नहीं है?
MIT में हर छात्र को बायोलॉजी पढ़ना पड़ता है, फिजिक्स पढ़ना पड़ता है, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स और कंप्यूटर साइंस।
हाँ, तब जाकर वो कंप्यूटर साइंस में इंजीनियर बनता है। लेकिन ये सब पढ़े कोई भी डिग्री हो।
कोई भी डिग्री हो, चाहे पॉलिटिकल साइंस की क्यों ना डिग्री हो, उसे बायोलॉजी पढ़ना एक बायो
क्या इसके पीछे सोच क्या है कि आप जब इंजीनियर बने तो सिर्फ एक तरह से पुर्जों को जोड़ने वाला इंजीनियर ना बने, बल्कि समाज को समझने और उसकी ज़रूरत के हिसाब से शोध करने वाला या चीज़ें डिज़ाइन करने वाला इंजीनियर बने।
एग्जैक्टली साइंस के बारे में ब्रॉड जानकारी हो और दुनिया के बारे में, the even social sciences, MIT का हर छात्र 8 सोशल साइंस के कोर्स करने पड़ते हैं,
8।
8 सेमेस्टर में, 4 साल, 2 semesters per year, 8 semesters, 1 humanities और सोशल साइंस कोर्स पर सेमेस्टर।
तो वो साइड का सब्जेक्ट है, जैसे हमारे यहाँ होते हैं कि आप कुंजी की किताब पढ़ लिए, गाइड बुक पढ़ लिए, नहीं, वो सब्सिडरी टाइप से नहीं है।
नहीं, ये सीरियस सब्जेक्ट्स होते हैं, जैसे मेरी वाइफ आप पढ़ाती हैं, सीरियस सब्जेक्ट्स हैं।
हाँ, मतलब सीरियसली। हाँ।
और of course in your own subject, जैसे कंप्यूटर साइंस पढ़ना चाहते हैं तो उसमें 10, 12, 13 सब्जेक्ट लेने पड़ेंगे आपको आउट ऑफ 40।
प्रोफेसर मृगांक, मैं ये सारी बातचीत अपने YouTube channel पे डालने वाला हूँ, ताकि जो छात्र हैं, कई बार मुझे लगता है ऐसा कि इस जगह पे जो लोग, बहुत कम लोग पहुँचते हैं, पर मैं चाहता हूँ कि वो सपना ज़रूर देखें, और उससे मैं यही सोच कर आया था, पर अब मुझे लगता है कि वो आपकी तरह जिज्ञासा ज़रूर पालें और उसमें आनंद लें, जिस तरह से आप आनंद लेकर बता रहे हैं कि आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियर, तब आपके समय में भी लोग कहते होंगे बिजली विभाग में इंजीनियर, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर बनेगा,
ज़रूर डालिए, ज़रूर, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। मेरे बड़े भाई <laughs> इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पढ़ के वो बिजली विभाग में उन्होंने काम किया।
विभाग में काम किया।
हाँ, मगर मेरे टाइम पे बहुत कम लोग थे, मगर हमने सोचा
लेकिन ये कितना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, हाँ, कितना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है, आज आपसे बात करके लग रहा है कि आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग पढ़ने के बाद दूसरे किसी विषय को पढ़ लें और उसमें पता नहीं क्या कमाल कर सकते हैं।
एग्जैक्टली, क्योंकि साइंटिस्ट के लिए ब्रॉड जानकारी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि एक फील्ड से दूसरे फील्ड में आप क्रिएटिविटी, नॉलेज, inquisitiveness ला सकते हैं।
बहुत ज़रूरी है। जी, बहुत ही पर ये जो brain की हम बात कर रहे हैं, अब हम प्रोफेसर मृगांक सूर के brain डेवलपमेंट सेंटर में जा रहे हैं, जहाँ आप कितने साल से, हाँ brain research, हाँ, तो कितने साल से आप यहाँ काम कर रहे हैं?
Brain research है। यहाँ मैं 37 साल से हूँ MIT में।
37 साल से। तो ये ऐसा मौका आपको मिलेगा नहीं कि MIT के भीतर कोई आपकी ज़ुबान में, मादर ज़ुबान में इतनी बेहतरीन तरीके से बता रहे हैं। तो पर आप brain की जितनी कोशिकाओं को जानते हैं, उससे कहीं ज़्यादा आप नहीं भी जानते हैं। हाँ, नहीं भी जानते हैं। पर आपने एक बात कही कि चूहों में आप ये देखते हैं कि आप म्यूटेट कर पाते हैं कि नहीं।
एग्जैक्टली।
तो वो सीखने के बाद क्या इस टेक्नोलॉजी से आप आदमी में जो बीमारियां होती हैं brain से रिलेटेड, क्या वहाँ फिर अपनाया जाता है कि हम म्यूटेट करके ठीक कर पाते हैं कि नहीं?
चूहे के brain को एग्जैक्टली नहीं, म्यूटेट करके नहीं, मगर हम समझ सकते हैं कि म्यूटेशन से होता क्या है, brain में कौन सी
हाँ। अच्छा। हम्म।
प्रोटीन नहीं बन पा रही है या किस तरीके से brain फंक्शन, न्यूरॉन्स के कनेक्शन सही नहीं हो पा रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ये हमारा लैब है दोनों ओर, और ये यहाँ पे लैब के इक्विपमेंट हैं, यहाँ पे लोग बैठते हैं, हमारे स्टूडेंट्स, पोस्ट डॉक्टरल फेलोज।
अच्छा, ये यहाँ इतना अच्छा कमरा है आपका, ये क्या हम दिखा सकते हैं?
<laughs> ये हमारे student का है और मेरी ऑफिस।
इजाज़त है। और आपका इक्विपमेंट हम देखना चाहेंगे कि पर आपके जो छात्र हैं इन तस्वीरों से देख के लगता है कि ये सब अलग अलग देश के हैं, नहीं?
हाँ, इक्विपमेंट दिखाते हैं। तो हमारा ऑफिस और <laughs> ये बहुत अलग अलग देश के हमारे लैब में इस टाइम पे 9 देशों से
9 देशों से हैं।
हैं लोग, और कभी कभी तो 11-12 देशों से भी हो सकते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल है हमारी lab.
हम्म।
Graduate students, PhD students आते हैं बहुत देशों से। फिर हमारे लिए PhD is not enough क्योंकि the work is very specialized. So post doctoral fellows हैं हमारे लैब में PhD के बाद भी।
अच्छा। ओ।
तो जैसे BTech किया या BS किया, उसके बाद 4 साल, 5 साल, 6 साल की PhD, उसके बाद पोस्ट डॉक्टरल, तो इतनी ट्रेनिंग ज़रूरत है करने के लिए।
हम्म। हम्म। करने की मतलब पढ़ाई के स्तर पे ही 10-15 साल लग जाते हैं।
एब्सोल्युटली,
जितना मेडिकल में लोग MD करते हैं 5 साल, उससे भी ज़्यादा यहाँ।
उससे भी ज़्यादा या और MD plus residency plus fellowship, जो जो ट्रेनिंग होती है हमारे फील्ड में, क्योंकि जैसे जैसे हमारी फील्ड आगे बढ़ती जा रही है तो मोर स्पेशलाइज्ड ट्रेनिंग की ज़रूरत है।
हम्म। लगभग वहाँ उतने लग जाते। हम्म।
ये एक प्रॉब्लम है फ्रैंकली, क्योंकि for a young person to be 30, 35 before they get their first independent position, it is very long, it is too long, बहुत समय लग जाता है।
हम्म। hmm. बहुत समय लग जाता है।
सो ये बड़ी प्रॉब्लम है। ये तो हमारे लैब की फोटोग्राफ है हमारे।
पर हाँ,
I turned 70 this year, so there was a party.
पर ये, अच्छा, ये अच्छा आपके 70 साल।
So people put it together over going back 15, 20 years.
चलिए, हम भी आपको अपने दर्शकों की तरफ से, आपके Students आपको कितना प्यार करते हैं ये पता चल रहा है कि आपने
<laughs> लोग हमारे घर आते हैं, आभा उन्हें खिलाती है।
हाँ, पर अलग अलग देशों के जब छात्रों से आपका इंटरेक्शन होता है, तो आप एक टीचर और student के बीच में एक रिलेशन बनता है।
<laughs> हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। और ये student हमारे लैब में 4-5 साल से हैं, तो वो बिल्कुल हमारे फैमिली की तरह है।
हम अपने हाँ फैमिली की तरह, चाहे वो किसी भी देश के हों,
बिल्कुल, क्या है किसी भी देश में। Of course, of course, I make no distinction between, I myself am from another country. <laughs>
यहाँ पे <laughs> आप खुद अलग देश के हैं।
हाँ, हम भी अलग देश।
हाँ, आपका उससे लगाव है, किस देश का है उससे कभी आपको लगता नहीं है, कभी झुकाव नहीं होता है।
एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लम, कभी नहीं, नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं। जैसे हमारे लैब में इस टाइम पे चाइना से हैं, स्वीडन से हैं, जापान से हैं,
हम्म हम्म हम्म
ऑफ कोर्स इंडिया से हैं, और अभी अभी टर्की से थे।
हम्म
सो बहुत देशों से हैं। अभी कोरिया से हैं, कोरिया, जापान, चाइना।
कोरिया से। बहुत मुश्किल होता होगा यहाँ पहुँचने में, हर कोई तो पहुँच नहीं सकता आपके पास।
सेलेक्टिव है बहुत हमारी एडमिशन्स प्रोसेस, तो इसीलिए बहुत कम लोगों को हम लेते हैं।
हाँ। हम्म
बहुत लोग अप्लाई करते हैं पीएचडी के लिए हमारे प्रोग्राम में, मगर हम थोड़े ही से लोगों को ले सकते हैं हमारे डिपार्टमेंट में।
हम्म हम्म। मैं लैब का कुछ सामान देखना चाहता हूँ।
जी ज़रूर।
हाँ, फिर मैं वहाँ पे थोड़ा बात करूँगा आपसे थोड़ी कि इस वक्त जो brain से रिलेटेड जो चुनौतियाँ हैं, बीमारियाँ हैं, कई बार हमसे भी, हम लोगों से भी लोग संपर्क करते हैं पर हमें उसका जवाब नहीं मालूम होता है।
सो हाँ, पहले उन्होंने हमें ऑनरेरी पीएचडी दी।
आपको अच्छा।
हाँ, so honorary doctorate of science, so that हमारी पीएचडी तो वैंडरबिल्ट university से है, मगर that was one of the important things.
<laughs> हाँ, ओ, और ये है आपका brain.
<laughs> Exactly, हाँ, हम सभी का brain है।
<laughs> हम सभी का brain. हाँ। <laughs> जिसको आपने
हाँ, तो ये हम पढ़ाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, और ये हम जाते हैं यहाँ पे कमेंसमेंट के लिए तो <laughs> क्या है, हाँ, ये <laughs> क्या है, 80 अरब न्यूरॉन्स हैं, उसको हम किस तरीके से वो काम करते हैं, किसके साथ मिले जुड़े हैं, किस तरीके से वो इनपुट को आउटपुट में बदलते हैं।
अच्छा, तो ये आपको कैप है। तो फाइनली इसके भीतर 80 अरब सेल्स हैं, न्यूरॉन। हम्म
क्योंकि जैसे आप सोचिए विजन के बारे में, और हमने विजन की काफ़ी स्टडी की है। जो आप देख रहे हैं, आपकी आंखें आपको brain को क्या बतलाती हैं?
हम्म
खाली पिक्सल्स। जैसे कैमरा के पीछे जो पिक्सल्स हैं कार्ड में, उस पिक्सल्स में कोई ऑब्जेक्ट्स का इंफॉर्मेशन है, मगर क्या है वो आपकी brain क्रिएट करती है। सो उन पिक्सल्स पहुंचती है आपके brain में, पीछे यहाँ पे न्यूरॉन्स को वो इंफॉर्मेशन मिलता है, तो वो उससे समझ उससे वो एक्सट्रैक्ट करती हैं, समझती हैं कि दुनिया में लाइट कहाँ है, डार्क कहाँ है, एजेस कहाँ हैं, ऑब्जेक्ट्स कहाँ हैं। इस तरीके से विजन बनता है हमारे brain में। और हम जानते हैं इसलिए कि यदि किसी तरह से जैसे एक्सीडेंट हो गया किसी को, तो brain में यदि डैमेज हो गया तो वो काफ़ी चीज़ देख सकते हैं और काफ़ी चीज़ नहीं देखते, और उनकी आंखें बिल्कुल सही हैं।
अच्छा,
सो विजन आंख से शुरू होती है मगर brain में क्रिएट होती है।
ओ, ये भी या तो हम तो ये जानते थे कि या तो आंखों की रोशनी पूरी चली गई, वो कुछ भी नहीं देखता है, मगर ऐसा भी होता है कि आप कुछ चीज़ों को देखते हैं और कुछ चीज़ों को नहीं देखते हैं।
Exactly, absolutely.
accident के बाद ये भी होता है।
In fact accident, यहाँ पे एक एरिया है जहाँ पे एक्सीडेंट हो जाए तो आप फेस नहीं समझ सकते हैं और बाकी चीज़ें देखते हैं, गाड़ी देख सकते हैं, मगर कौन है जिसके साथ हम मिले हैं चेहरे से नहीं पहचान सकते।
चेहरे से आप नहीं पहचान रहे हैं, लेकिन कार पहचान रहे हैं कि ये कार इस ब्रांड की है, ये मेरा घर है, वो पहचान रहे हैं, पर आप अपने सगे संबंधियों को नहीं पहचान।
Exactly, exactly, exactly,
तो वो ठीक हो सकता है?
exactly. ये बहुत मुश्किल है, मगर वन डे, किसी दिन, क्योंकि brain की एक और खासियत है कि brain सेल्स रीजनरेट नहीं होते हैं।
बहुत मुश्किल है। हाँ हाँ,
जैसे आपने हाथ को काट लिया किसी तरह से, तो आपका कटा हुआ skin, new cells will be born that will make the wound heal.
अच्छा, वो भर जाएगा, लेकिन ये इसमें नहीं होता है, तो आप उसको रिप्लेस करेंगे।
हाँ, brain में नहीं होता कभी। तो brain को उसको कैसे ठीक किया जाए, इसकी खाली दो उपाय है। एक है कि जो सेल्स नहीं, जो सेल्स इंटैक्ट हैं, क्योंकि जो जहाँ पे डैमेज हो गया वो तो गया, मगर इंटैक्ट सेल्स को किसी तरीके से ये फंक्शन मिल जाए, इसे कहते हैं प्लास्टिसिटी, और मैं प्लास्टिसिटी की पढ़ाई करता हूँ।
ओ, तो ओ,
और दूसरा है कि किसी तरीके से इसको रीजनरेट करें हम, और वो अभी संभव नहीं है, नहीं।
संभव नहीं है। और इसी बहाने हमने अपने आपसे बात करने के बहाने हमने MIT के एक प्रोफेसर का कमरा अपने दर्शकों को दिखा दिया <laughs> कि कितना शानदार कमरा है।
तो इसीलिए प्लास्टिसिटी की या
ऐसे कमरे अब भारत के विश्वविद्यालयों में भी होते हैं, पर और अच्छे प्रोफेसर भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है, मगर ज़्यादातर जगहों में नहीं होते हैं। तो जो नहीं होने वालों की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है। तो कई बार लगता है कि यहीं पे ज्ञान का अंतर, जो नॉलेज गैप है, university क्रिएट कर देती है। और उसमें जो लोग इस कुर्सी पे बैठते हैं वो भी उसमें भागीदार होते हैं कि उस पद पर बैठ के एक नॉलेज का गैप, ज्ञान का अंतर बना देते हैं। और कि
सही बात तो यह है कि MIT बहुत ही रिच university है, बहुत पैसा MIT के पास।
बहुत पैसा है इसके पास। कितना पैसा है?
MIT का एंडाउमेंट जिसे कहते हैं करीब 20 या 25 बिलियन डॉलर है, बिलियन डॉलर।
बिलियन डॉलर है।
जैसे हार्वर्ड का 40 या 50 बिलियन है, तो इतनी बिलियन डॉलर्स को ये इन्वेस्ट करते हैं और उसकी इनकम से MIT plus tuition plus हम research फंडिंग लाते हैं, तो वो research फंडिंग का ओवरहेड लेते हैं MIT।
तो इसमें तो एक राज्य का।
तो हमारी research चलती है NIH की ग्रांट से या फाउंडेशन के।
तो ये जो कंपनियां आपको research का जो ग्रांट देती हैं,
कंपनी नहीं, ये usually National Institute of Health government देती है, सरकार देती है।
सरकार देती है, लेकिन सरकार देती है आसानी से। अगर आपको आज 40 लाख 40 करोड़ ज़रूरत पड़ जाए किसी चीज़ पर research कर,
<laughs> कॉम्पिटिटिव हमें अप्लाई करना पड़ता है, उसकी रिव्यू होगी, कंपटीशन हो, कंपटीशन के बाद हमें देगी।
हाँ, मान लीजिए रिजल्ट नहीं निकला,
मगर नहीं, रिजल्ट पे नहीं डिपेंड करता है। यूजुअली हम बहुत ही फंडामेंटल साइंस पे काम करते हैं, बेसिक साइंस।
अच्छा,
तो हमारे लिए ये दिखाना ज़रूरी है कि कितनी आइडियाज़ नॉवल है, new ideas and new technologies, new techniques, so that we will say we are likely to make so and so discovery.
O,
So on that basis they will give us money.
उस पे आपको पैसा मिल जाता है, इतना पैसा।
Exactly. Magar more applied research, जैसे you want to make something, you want to make a chip or you want to make some device, उसके लिए कंपनी देती है ज़्यादा। मगर बेसिक साइंस के लिए, और ये एक बहुत बड़ी सीक्रेट है कि America cannot survive without government funding.
अभी वो बता दीजिए आप। अच्छा,
Government funding of research is at the heart of American innovation.
पर हमारी धारणा ये है कि जो आप लोग research करते हैं वो प्राइवेट फंडिंग के भरोसे है, क्योंकि भारत में इसी पे जोर दिया जाता है कि अगर आप research कर रहे हैं तो प्राइवेट फंडिंग लाएं, और आप कह रहे हैं कि सारी आपकी फंडिंग सरकार से चलती है
हाँ, ये एक बहुत बड़ी मिथ है, ये बहुत बड़ी मिथ है। हाँ, हमारी 90% of funding for basic science ये आज तक नहीं बदला।
और ये आज तक नहीं बदला
और सरकार देती है फंडिंग हमारी research के लिए और हमारी university को, जिससे कि बिजली रहे, पानी रहे और <laughs> हमारा कमरा साफ रहे और हमारी इक्विपमेंट चलती रहे, इनके लिए।
इन सब चीज़ों के लिए। पर हम लोगों को तो यही बताया जाता है आम धारणा में कि america की तरफ बनना है क्योंकि वहाँ हर चीज़ प्राइवेटाइज हो गया है, तो इस university को प्राइवेटाइज करो, इस डिपार्टमेंट की फंडिंग को प्राइवेटाइज करो, बंद कर दो।
ये मैं भी सुनता हूँ, जो भी मैं कमेटी में बैठता हूँ इंडिया में, और ये एक बहुत बड़ी गलती धारणा है, ये बहुत गलत है कि गवर्नमेंट नहीं सपोर्ट करेगी research और research अपने आप हो जाएगा, क्योंकि इंडस्ट्री हमेशा चाहती है कि हमें क्या मिल रहा है।
हाँ।
और बेसिक research की से उनको क्या मिलेगा ये हमें नहीं मालूम।
तो MIT ने एक प्राइवेट university की तरह होते हुए भी जितना भी research किया है, जितनी भी चीज़ें बनाई है, उसमें सरकार का पैसा है एक तरह से, बहुत ज़्यादा, 80-90% पैसा।
बहुत ज़्यादा, 80-90% सरकार का पैसा है। एब्सोल्युटली।
तो
प्राइवेट फंड, प्राइवेट कंपनीज देती हैं, मगर फॉर वेरी फोकस्ड लिमिटेड
मैं भी इसी धारणा के साथ आपके इस कैंपस में आया। जब देखा कि कितना सब कुछ चमक रहा है तो हमें लगा कि शायद इस university की एक अपनी ख्याति है और इसकी अपनी साख भी है कि ये टॉप क्लास university है, तो सारी कंपनियां यहाँ पैसा देती होंगी। पर अभी ये धारणा ध्वस्त हो गई कि आप सही मायने में brain research कर रहे हैं।
research के लिए गवर्नमेंट देती है
तो आपने मेरी brain की ये बीमारी दूर कर दी कि यहाँ जो चीज़ें चमक रही हैं और जो research हो रहा है वो सरकार के पैसे से हो रहा है।
और बहुत प्राइवेट कंपनीज या फाउंडेशंस देती हैं, मगर या Department of Health, Department of Defense, Department of Energy, these are big departments of the US government.
वो ठीक है, उनका वो हिस्सा हमेशा रहेगा। हाँ।
They give a vast majority of money for research. तरीके से हम अपनी कहानी, इनकी कहानी बतला सकते हैं। तो ये cognitive flexibility is very crucial. हम में है मगर हर जानवर में है, क्योंकि वो अपने अपने नीश में फ्लेक्सिबल होते हैं।
अच्छा।
क्योंकि जैसे चूहा है, mouse is flexible in terms of finding food, in terms of avoiding prey, in terms of mating, in terms of whatever it does.
हम्म hmm hmm
तो हम एक चूहे को हम ट्रेन करते हैं to show cognitive flexibility on a task जिसे कहते हैं, और फिर हम इसके दिमाग में इलेक्ट्रोड्स डाल के या इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी करके हम स्टडी करते हैं कि इसकी brain किस तरीके से इस प्रॉब्लम, इस टास्क को सॉल्व करती है।
हम्म। मैं एक राजनीतिक सवाल पूछूं?
जरूर पूछिए।
कई बार लोग कहते हैं कि फलां राजनेता अपने भाषण से बहुत सारे वीडियो या क्रियाकलाप से, मतलब एक्टिविटीज़ से, योजनाओं से लोगों को कैप्टिव बना लेता है। तो क्या ये उसी तरह से है जैसे आप चूहे को कैप्टिव बना लेते हैं? ये संभव है कि इतने बड़े लेवल पे लाखों लोगों के माइंड को एक सर्टेन डायरेक्शन में ड्राइव किया जा सकता है, पुश किया जा सकता है? वो भी तो शायद जो बड़ा राजनेता होता है वो आप लोगों की तरह ही brain का प्रोफेसर होता है।
वो <laughs> I think आज के राजनीति में
हम्म।
बहुत सारे नेता इसको बहुत गहरी तरीके से समझते हैं कि किस तरीके से अपने दर्शकों को, इतने लोगों को हम
अच्छा।
प्रभावित करेंगे।
प्रभावित करेंगे या वो हमें बिलीव करेंगे जो हम कह रहे हैं।
हम्म
ये हमारे यहाँ तो ट्रंप के साथ बहुत ज़्यादा है, फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि हम america में रहते हैं तो हम कह सकते हैं।
हम्म
तो इसकी क्या मैकेनिज्म है ये हम अभी नहीं बतला सकते हैं, मगर brain की डिफरेंट, मगर ये brain की, this is an aspect of brain function for sure.
हम्म।
All cognition is an aspect of brain function.
पर इस पे किसी की नज़र होगी, कोई research कर रहा होगा, या अभी ये सवाल आप लोगों की दुनिया में आपकी मेज़ पर नहीं आया है?
अब हमारे में से नहीं आया, क्योंकि मैं तो जानवरों के साथ काम करता हूँ और आदमी के साथ काम करने में बहुत मुश्किल ये है कि हम खाली उसकी इमेजिंग कर सकते हैं, fMRI functional magnetic resonance imaging कर सकते हैं, मगर हम अंदर नहीं देख सकते।
अभी आपकी मेज़ पर नहीं आया है, जानवरों के साथ। <laughs> अभी। हाँ। हम्म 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 हम्म
तो अंदर देखने के लिए, और मुझे इसकी उत्सुकता है कि हम जानें कैसे न्यूरॉन्स काम करते हैं, किस तरीके से वो एक दूसरे के साथ प्रभावित होते हैं।
हम्म हम्म
और
हम्म। आपका लैब कहाँ है?
अच्छा आइए,
ये
तो हमारी लैब यहाँ है, मगर हम आपको दो तीन चीज़ें दिखाते हैं।
हम्म।
सो यहाँ पे इसे हम 2 फोटोन माइक्रोस्कोप कहते हैं।
हाँ। अच्छा।
इस माइक्रोस्कोप से हम brain के अंदर देख सकते हैं और brain को उसके लिए हमें brain को एक्सपोज करना पड़ता है और फिर हम चूहे को यहाँ पे फिक्स करते हैं।
हाँ। अच्छा। हम्म हम्म
You know, the mouse is alive, mouse is doing something, and then we उसकी दो तीन चीज़ें हम कर सकते हैं। एक तो उसमें इलेक्ट्रोड्स डाल के हम इलेक्ट्रिकल एक्टिविटी रिकॉर्ड कर सकते हैं, और हम इस न्यूरॉन्स में हम उसकी लाइट से इमेजिंग कर सकते हैं।
हम्म
सो लाइट से इमेजिंग ऐसे करते हैं कि न्यूरॉन्स में हम जब लाइट जाता है, लेज़र से हम इसको स्कैन करते हैं, तो न्यूरॉन्स वो लाइट को एब्जॉर्ब करके वो ग्लो करता है, फ्लोरेसेंस देता है, तो उसको हम पिकअप कर सकते हैं।
हम्म हम्म। पर
और उस तरीके से हम थाउजेंड्स ऑफ न्यूरॉन्स हम इस तरीके से उसकी इमेजिंग कर सकते हैं।
अब मैं आता हूँ एक बहुत ज़रूरी सवाल पे कि कई लोग हम तक भी आते हैं कि उनका बच्चा किसी न किसी तरीके के सिंड्रोम का शिकार है, जैसे कई तरह के सिंड्रोम होते हैं, पर एक ऑटिज़्म की बात कर लेते हैं।
बिल्कुल। हाँ।
तो एक तो उसका इलाज बहुत महंगा हो जाता है, माँ जो घर परिवार हैं वो बर्बाद हो जाता है पूरी तरीके से।
बिल्कुल।
पर उस दिशा में क्या आप लोगों के पास कोई कुछ ऐसी प्रगति दिखती है कि बहुत सारे माँ बाप यहाँ की भी तरफ देखते होंगे, भारत के वैज्ञानिकों की तरफ भी देखते होंगे कि काश उनके research से कुछ ऐसा निकले जिससे उनकी ये पीड़ा दूर हो?
Very good question. We are making slow progress.
Hmm
For example, जैसे आपने ऑटिज्म की बात की, सो ऑटिज्म क्योंकि हमारे बच्चों में होता है, तो genetic mutations are responsible for vast majority of autism, क्योंकि not too much life has happened.
हम्म हम्म
So when something happens in a child, there is something wrong in the way that child was made. And that means there is something wrong in the genes.
hmm Hmm
So we have begun to understand some of these genes. The issue is how do we study what they do?
Hmm.
So we can make mice and we can induce mutations in mouse, and then we can study using these techniques.
अच्छा, तो वो चूहा भी उसी तरह से बर्ताव करता है जैसे किसी syndrome, कुछ कुछ तरीके से।
Exactly. कुछ कुछ तरीके से। I mean, चूहा तो बहुत ही छोटा brain है, मगर काफी म्यूटेशंस में you can see कि पैरेलल्स हैं।
हम्म हम्म। तो हम्म
तो जैसे हमारी लैब ने एक सिंड्रोम है, रेट सिंड्रोम, बहुत ही डेबिलिटेटिंग सिंड्रोम है।
हम्म हम्म
तो रेट सिंड्रोम को हम स्टडी करते हैं माउस में, क्योंकि उसकी एक म्यूटेशन होती है MECP2 करके एक जीन होता है।
हम्म हम्म
तो MECP2 gene की हम म्यूटेशन करते हैं और फिर हमने स्टडी की और हमने डिस्कवर किया कि जब ये म्यूटेशन होता है तो न्यूरॉन्स में एक प्रोटीन बहुत कम हो जाता है और कनेक्शंस बहुत वीक हो जाती हैं न्यूरॉन्स के संग।
हम्म
तो उसको हम बढ़ा सकते हैं एक दूसरा मॉलिक्यूल देके। तो वो मॉलिक्यूल हमने प्रपोज किया था 14 साल पहले।
हम्म।
वो अभी इस साल एक कंपनी ने उसकी फेज़ 1, फेज़ 2, फेज़ 3 ट्रायल्स की, क्योंकि यहाँ पे मेडिसिन अप्रूवल के लिए ये सब ट्रायल्स करने पड़ते हैं, और 14 साल लगा उसकी ट्रायल्स होके ये पहली मेडिसिन है जो कि अप्रूव हुई है फॉर अ brain डिसऑर्डर, और ये रेट सिंड्रोम के लिए है और हमारे लैब से निकल।
जरूरी है, तब भी यहाँ 14 साल लगा। हम्म। तो रेट सिंड्रोम के बच्चे को अगर दिया जाए तो थोड़ा सुधार हो सकता है उस दिशा में।
हाँ, एग्जैक्टली, थोड़ा सुधार हो सकता है।
क्या पहले से जाना जा सकता है कि बच्चा पैदा होने से पहले कि पति पत्नी के बीच में कोई जेनेटिक गड़बड़ी तो नहीं है?
हाँ हाँ हाँ
क्या यहाँ पर इस तरह का research या टेस्ट लोग पहले कराते हैं, भारत में लोग अनजान रह जाते हैं? दूसरा सवाल कि क्या ये बहुत जटिल और बहुत महंगा टेस्ट होता है?
हाँ।
तो ज़्यादातर अभी टेस्ट के लिए अप्रूवल नहीं है। सो अप्रूवल है फॉर एग्जांपल डाउन सिंड्रोम के लिए, जैसे कि यदि माँ की उम्र ज़्यादा है तो यहाँ पे सजेस्ट करते हैं कि आप डाउन सिंड्रोम का टेस्ट करवाएं इन यूटरो, क्योंकि वो एमनियोटिक फ्लूइड से वो टेस्ट कर सकते हैं कि डाउन सिंड्रोम।
अच्छा। हम्म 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 बहुत ज़्यादा का पैमाना क्या है? 40 साल या 45 साल या 35 साल?
करीब 40s में।
40s में।
मैं डॉक्टर नहीं हूँ, मगर ये हाँ अंदाज़ा, यदि माँ की उम्र ज़्यादा है पहले बच्चे के लिए तो वो डाउन सिंड्रोम का टेस्ट सजेस्ट करते हैं।
हाँ, फिर भी अंदाजन। हाँ। हम्म हम्म हम्म
ज़्यादातर ये जेनेटिक डिजीजेस के लिए अभी प्रीनेटल टेस्टिंग नहीं अलाउड है, पहले नहीं हो सकती, तो इसकी पोस्ट नेटल ही टेस्टिंग होती है, मगर अब वो बच्चे के जन्म के बाद।
पहले से नहीं हो सकता। हम्म
और ज़्यादातर तो कोई साइंस दिखते हैं कि कॉग्निटिव डिक्लाइन है, या बच्चा बोल नहीं पा रहा है, या बच्चा बोलना सीखा फिर उसके बाद कम हो गई।
हम्म तो सर कोई ऐसा नेटवर्क नहीं बना ग्लोबल लेवल का, आप जैसे research scientist का, कि जैसे भागलपुर का कोई व्यक्ति है, हाँ, वो आपको अपने बच्चे का रिपोर्ट या आप जिस तरह की रिपोर्ट चाहते हैं वो आप तक भेज दे, आप वैज्ञानिकों के नेटवर्क में आ जाए और फिर आप बता सकें कि कितना चांस है वहाँ पर, वो जो उसको दवा दी जा रही है वो दवा उसके लायक है भी या नहीं है, किसी को कुछ पता नहीं है।
और हाँ, very good question, very good question. हाँ हाँ, यस, हाँ, exactly. Very good question, very good question.
ji.
We need this worldwide network. India is a part of a different network, जैसे कि जीन डिस्कवरी नेटवर्क, जैसे कि National Institute of Mental Health and Neurosciences है, निमहैंस है बैंगलोर में, या AIIMS है।
हम्म hmm हम्म
सो जिन जिन लोगों को let's say schizophrenia है या ऑटिज्म है, उनकी जेनेटिक मटेरियल, सलाइवा या blood can be part of a international registry और शेयर किया जाए, और उससे जीन डिस्कवरी होगी, और उस जीन डिस्कवरी के बाद क्या कौन सी जीन्स है रिस्पॉन्सिबल ये डिजीजेस के लिए, फिर उससे हम डिस्कवर करेंगे कि इसका क्या इलाज हो सकता है।
हम्म और सबको शेयर किया जाए। हम्म
मगर ये बहुत लंबा रास्ता है और अभी हम बिल्कुल शुरू में हैं।
हम्म लंबा रास्ता है। पर हम इसको राजनीति में, लोगों की जागरूकता में कैसे लाएं? बहुत सारे माँ बाप हमें लिखते हैं, मुझसे भी लिखते हैं कि जो डाउन सिंड्रोम की बीमारी है उसके अलग अलग नाम है जो इस वक्त मैं भूल रहा हूँ, उसके इलाज का।
हाँ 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 हाँ, एग्जैक्टली, या उसे मंगोलिज्म कहते थे, मगर mongolism was a imperialist term, क्योंकि because the children with Down syndrome have slanted eyes and so forth, उसे डाउन सिंड्रोम कहते हैं आजकल।
हाँ हाँ हाँ। वो एक बायस क्रिएट किया गया था।
बायस क्रिएट है, exactly.
लेकिन अब बहुत सारे ऐसे माँ बाप हैं जो अपने बच्चे के लिए स्ट्रगल कर रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं और बच्चे को सपोर्ट करते हैं और उसके साथ साथ अपनी ज़िंदगी की कुर्बानी भी देते हैं।
Yes yes, very much so,
पर उनका इतना सारा पैसा खर्च हो जाता है, उन्हें लगता है कि पैसा के अलावा
absolutely.
किससे पूछें कि जिससे उनको भरोसा मिले कि हाँ आपने देखा है, आप यही इतना हो सकता है। और इसकी america में अगर इस तरह का कोई बच्चा है तो उसके इलाज की क्या व्यवस्था है? कोई सरकारी व्यवस्था है?
तो हेल्थ केयर की बहुत ही समस्या है, बहुत, क्योंकि यहाँ पे नेशनल हेल्थ प्लान नहीं है, प्राइवेट इंश्योरेंस है।
बहुत समस्या है। हम्म
यदि आपके पास इंश्योरेंस नहीं हो तो आप health care is very poor और very difficult to get.
Hmm
India में भी ऐसा है, there is no national health plan.
Hmm
So ये तो बहुत बड़ी समस्या है। This is a very big failing in my opinion of the state.
hmm
So India में क्या कर सकते हैं? What I can suggest is कि go to a biggest center near where you live. जहाँ पे रहते हैं उसके पास, यदि बैंगलोर में रहते हैं बैंगलोर के पास, तो बस कुछ ही सेंटर्स हैं जहाँ पे इनकी जानकारी है।
हम्म। वो बहुत पैसा लगता है उनके इलाज में जाने में, जो उनके ट्रेनर होते हैं उनका भी बहुत पैसा लगता है और एक माँ बाप टूट जाते हैं।
That is for sure. Absolutely true,
तो कुछ ऐसा रास्ता इसमें, चूंकि आप लोग सोशल साइंस भी पढ़ते हैं MIT वाले, तो कोई रास्ता निकलता नहीं दिखता।
absolutely true. इसके लिए तो बहुत बड़ी नेशनल एजेंडा होनी चाहिए।
होना चाहिए ना।
और brain डिसऑर्डर्स ही क्या, हर डिसऑर्डर के लिए, brain डिसऑर्डर्स तो अब माँ बाप के लिए होती है या later in life, Parkinson's, Alzheimer's, not to mention cancer, heart disease, हर चीज में families get broken.
हम्म। पर ये जो मान लेते हैं, पर हम मान लेते हैं कि brain में कुछ डिसऑर्डर है तो ठीक ही नहीं होगा, क्या ऐसा ये बात सही है?
नहीं, ये बात सही नहीं।
ये बात सही नहीं है।
Brain डिसऑर्डर्स ठीक हो जाते हैं। Social climate, social context matters, और an understanding of the social, understanding on the part of
हम्म hmm
the society matters.
हम्म। एक सवाल ji.
Many things matter, many things matter. Brain disorders in many ways, at least certain brain disorders like depression, like schizophrenia, like anxiety, these are in many ways as much social as they are biological.
hmm hmm हम्म
और मैं बायोलॉजिस्ट हूँ,
तो आप उसी एंगल से बताइए। <laughs>
सो हमारी फील्ड की टेंडेंसी है कि हम हर चीज़ को मेडिकलाइज कर दें कि वो भी ठीक नहीं है।
वो भी ठीक नहीं है, आप ये कह रहे हैं।
हाँ, क्योंकि बहुत सारी दिमाग की बीमारियाँ होती हैं, किसी की डेथ हो गई, किसी की some relative dies और something has happened, आपका घर जल गया, whatever.
हम्म
So these are very traumatic incidents that can also create disorder.
hmm. तो ऐसे में क्या करना चाहिए? मतलब अगर उसको सामाजिक रूप से उसको कंफर्ट दिया जाए कि हम आपके साथ हैं, आपकी बात सुन रहे हैं, तो आप ये कह रहे हैं कि ये ज़्यादा इफेक्टिव है किसी दवा की तुलना, for some disorder.
हाँ, so for some disorders, for some disorder, for some disorder.
लेकिन जब बात बिगड़ जाए तब दवा की बात आ जाती है।
That's right, that's right. Or particularly for Children, then because they have not had so many life experiences, so they are largely genetic.
hmm
So for genetic disorders, you do need treatments, particularly for severe genetic disorders.
hmm hmm. पर ये आजकल जो Screen का जो इफेक्ट आता है, जो एडिक्शन आता है, अब ये आपके ही क्षेत्र में एक नई तरह की चुनौती लेकर आ रहा होगा कि इसकी भी कोई टेबलेट लानी पड़ेगी क्या कि आप दिन भर बच्चे को मोबाइल से और या उसके वीडियो गेम के नशे से दूर रखें?
So is it, no, yes, नहीं है ये this is a good example where I think the social context is very important, because we should not medicalize these disorders, कि हम हर डिसऑर्डर को ये ना कहें कि इसकी कि आपके दिमाग में कोई बीमारी है, क्योंकि these are due to the world that we live in, due to the social context we live in.
hmm hmm हम्म
For a poor person, not having a job, not having a daily, living day to day is a source of great anxiety.
hmm.
घर नहीं है, खाने का नहीं है, बच्चों को कैसे खिलाएंगे? The solution to this is to give them, make sure they get a house or they get food.
ये राजनीतिक है।
ये राजनीति है।
<laughs> इसमें डॉक्टर का रोल बहुत बाद में आता है जब चीजें गंभीर हो जाए तो।
इसमें डॉक्टर क्या, हाँ, और डॉक्टर को कहना चाहिए कि ये हमारी प्रॉब्लम नहीं है, ये सोसाइटी की प्रॉब्लम है।
तो अब मैं और आपके क्लास या किसी और कमरे, यहाँ भी एक कमरा है।
हाँ, हमारे पास बहुत कमरे हैं <laughs> क्योंकि यहाँ पे,
ओ, काफी कमरा है, यहाँ भी किसी चीज में research चल रहा है।
यहाँ हाँ बिल्कुल
तो ये सब इस पे डेंजर लिखा हुआ था।
ये ऐसा है हमारे यहाँ पे, हम इसको
हाँ हाँ
कभी कभी यहाँ, सो ये हम लेजर्स यूज करते हैं, क्योंकि लेजर से हम यहाँ पे brain होता है चूहे का, यहाँ पे ऑब्जेक्टिव होता है, और उससे लेजर से हम स्कैनिंग करते हैं brain की, और उस तरीके से हम मालूम करते हैं कि एक्टिविटी क्या है brain सेल्स की।
हाँ, अच्छा। ये मशीन कितने की होगी सर?
ये मशीन है करीब $1 मिलियन।
$1 मिलियन की है।
इसमें माइक्रोस्कोप है, लेजर्स हैं और कंप्यूटर्स हैं, और इसमें सॉफ्टवेयर
तो इस तरह की मशीन भारत में, भारत के किसी university में होगी जहां पे लोग research कर रहे होंगे?
है कुछ है, कुछ है
कुछ है university में है या हॉस्पिटल जैसी जगह?
नहीं, ये होगी research सेंटर्स में।
हम्म
university में भारत में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है जो कि america से सीखना चाहिए उनको, कि research उन्होंने research सेंटर में कर दिए हैं और यूनिवर्सिटीज़ खाली पढ़ाने के लिए हैं।
हम्म हम्म। अच्छा।
ये अब बदल रहे हैं, मगर जैसे इलाहाबाद university, मैं इलाहाबाद में बड़ा हुआ, इलाहाबाद university एक टाइम तक बहुत बहुत वहाँ research हुआ करता था, but then government took away research money and created जैसे National Centre for Biological Sciences, Tata Institute for Fundamental Research, Institute for this, National Brain Research Centre, National Institute of Immunology, these are research centres जिसमें रिसर्चर्स करते हैं और पढ़ाई होती है यूनिवर्सिटीज में।
हम्म। ये सही व्यवस्था नहीं है।
तो इससे स्टूडेंट्स को research का कोई पता ही नहीं होता।
पता ही नहीं होता, दो दुनिया बन जाती है, जबकि वो university का हिस्सा होना चाहिए।
Exactly, this should be part, research should be in the university
जैसे पहले आपकी इलाहाबाद university थी, हुआ करती थी, उसी तरह से MIT है जहां सब होता है, और Allahabad university आपकी बदल गई है क्योंकि वो अलग अलग research सेंटर बना दिया गया।
हुआ करती थी। Exactly, exactly, exactly. So ये हमने लिखा भी है इसके बारे में।
हम्म
तो MIT में, america में the best research is in the university. और इस university से हमें, as a professor I have to teach undergraduate students, I teach graduate students, and I do research with a research lab.
हम्म hmm hmm hmm
All my students are part of a cutting edge research lab.
पर सर आपके पास तो इतनी सारी चीज़ें हैं कि मैं तो बहुत सारा सवाल ही नहीं पूछ सकता हूँ। मतलब अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि हाँ, कि काफ़ी जटिल है कि, लेकिन फिर भी एक आपने जितना सरल बना दिया अपने इंटरवेंशन से, वो बहुत कमाल का अनुभव रहा मेरे लिए कि इससे ज़रूर देखने वाला कुछ सीख के जाएगा कि university का उद्देश्य क्या है, university चल कैसे रही है, सरकार की भागीदारी क्या है, फिर जो सिंड्रोम की बीमारियां हैं जिसमें बहुत परिवार बर्बाद हो रहे हैं, उसके लिए होप है।
ये टेक्निकली कॉम्प्लेक्स है, टेक्निकली कॉम्प्लेक्स। हाँ, फिर भी उसके लिए होप है, one day we will solve them, but it is a long road, it is a long road,
हाँ, आप कर देंगे। आपकी यही बात सुनकर कितने लोगों की आंखें चमक जाएंगी कि कोई प्रोफेसर कह रहे हैं कि हम एक दिन ऐसा कर दिखाएंगे।
definitely,
वो लोग ज़रूर अपनी दुआएं भेजेंगे कि आप वो दिन बहुत जल्दी कर दें, पर ये सब समझते हैं कि इतनी जल्दी की चीज़ तो है नहीं, लेकिन इस दिशा में काम हो रहा है। ये सुनकर ही ऐसे माता पिता को बहुत राहत मिलेगी और उन्हें ये बात समझ में आएगी आपके ज़रिए कि ये जो खर्चे का हिस्सा है इसका समाधान सरकारों को करना पड़ेगा और सरकारों को वो पूरा बजट देना चाहिए, पूरा सपोर्ट करना चाहिए ताकि वो लोग और ज़्यादा इसमें ना पिसे।
absolutely.
मतलब आप भावनात्मक रूप से तो चुनौतियां उठा रहे हैं हमारे माँ बाप, आर्थिक रूप से नहीं। तो ऐसे ही माता पिताओं के लिए, माताओं और पिताओं के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ ताकि उन्हें कुछ राहत मिले। कई बार वो मुझसे कहते हैं मैं भी नहीं जानता हूँ कि इस विषय को कैसे मैं दर्शक और सरकार के सामने रखूं। तो एक तरह से आज ये हमारी कोशिश थी कि जो दिमाग में 10 तरह की जो के बदलाव होते हैं उसके बारे में हम उनसे बात करें जो पिछले 40 साल से उस पर शोध कर रहे हैं प्रोफेसर मृगांक सुर, और उसी के साथ साथ हम पत्रकार होने का ये दायित्व भी पूरा करें कि आपको एक ऐसी जगह पर ले जाएं जहां आप उम्मीद की एक रोशनी देख सकते हैं। अब वो उम्मीद कोई भी पूरा कर सकता है, ज़रूरी नहीं कि प्रोफेसर के हाथों ही हो। हो सकता है कि किसी नौजवान, किसी बहुत ही मेधावी छात्र के ज़रिए ये उम्मीद आपकी पूरी हो जाए। तो MIT के इस brain research सेंटर से मैं विदा लेना चाहता हूँ। आपका बहुत वक्त बहुत कीमती है, मैं समझ रहा हूँ। 9, 10, 11, 12 देशों के छात्र आपका इंतज़ार कर रहे हैं और मैंने ठीक ठाक घंटा 2 घंटा आपका ले लिया, पर कोई बात नहीं, आपने Ravish Kumar Official के दर्शकों के लिए इतना वक्त निकाला, ये वक्त बेकार नहीं जाएगा sir. Thank you very much.
Thank you.
Thank you.